And welcome to channel knowledge of pharmacy. Betamethasone gentamicin miconazole skin cream का आज हम रिव्यू करते हैं। तो ये थ्री कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन है। इसकी स्ट्रेंथ जो है betamethasone 0.10% W upon W, gentamicin 0.10% W upon W, miconazole 2.0% W upon W. ये स्ट्रेंथ जो है थ्री कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन है। ये स्ट्रेंथ जो है तीनों की कॉम्बिनेशन की है। एंटी माइक्रोबियल एजेंट, ये एक एंटी माइक्रोबियल एजेंट है, माइक्रोब को किल करती है। वहीं कुछ ब्रांड नेम की बात करते हैं तो Betnovate GM काफ़ी फेमस ब्रांड है। ये cream Betnovate GM, betamil GM, betamil GM, betazee GM, ये कुछ ब्रांड हैं जो भी मेडिकल स्टोर पर आपको सरलता से मिल जाएं, आप ले सकते हैं। वहीं mechanism of action, mode of action या वर्क ये कैसे करती है इसकी बात करते हैं तो थ्री कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन, यानी ये तीन दवाओं के कॉम्बिनेशन की मेडिसिन है। और बीटामेथासोन, बीटामेथासोन एक स्टेरॉइड है जो कि ब्लॉक कर देता है production of chemical messenger prostaglandin, जो केमिकल मैसेंजर होता है प्रोस्टाग्लैंडिन बनने का, उसको ये रोक देती है, ब्लॉक कर देती है, जिससे वही प्रोस्टाग्लैंडिन बनने से जो रिस्पॉन्सिबल होता है, जैसे कि प्रोस्टाग्लैंडिन के कारण जो स्किन में रेडनेस हो जाता है, यानी लाल हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, इची यानी खुजली होती है, तो उसको इस तरीके से ये कवर करता है। तो इस तरीके से कार्य करता है। कुछ महिलाएं इसको गोरापन के लिए यूज करती हैं, क्योंकि स्टेरॉइड जब जो है स्किन पे अप्लाई किया जाता है तो, तो क्या होता है, अप्लाई करने के बाद स्किन जो है कुछ लाइट हो जाती है, यानी लाइट स्किन हो जाती है, मेलेनिन कम होने लगता है, इस वजह से इसको यूज किया जाता है। और ये काफ़ी नुकसानदेह ही देह होता है, क्योंकि इसको गोरेपन के लिए नहीं यूज करना चाहिए, क्योंकि ये एक एंटी माइक्रोबियल एजेंट है। जेंटामाइसिन की बात करते हैं तो जेंटामाइसिन एंटी ये एक एंटीबायोटिक्स है, एंटीबायोटिक्स है और ये स्टॉप कर देती है ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया, जो बैक्टीरिया का ग्रोथ हो रहा है उसको स्टॉप कर देती है। और मिकोनाजोल एक एंटी फंगल दवा है, ये भी फंगाई, फंजाई जो है या फंगस की जो ग्रोथ है उसको क्या करती है, रोक देती है या इनहिबिट कर देती है। तो इस तरीके से ये तीनों दवाएं जो है तीनों मिलकर कार्य करती हैं, यानी together treat skin infection, skin के इन्फेक्शन में जो है ट्रीट किया जाता है। और जो है डॉक्टर इसको कहाँ पे प्रयोग में लेते हैं तो prevent clear bacteria and fungal infection, इसको जो है वो बैक्टीरियल अगर किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन है या फंगल है तो ट्रीट करने के लिए इसको प्रयोग में लेते हैं। लाइक दिस, जैसे सोराइसिस। सोराइसिस क्या है? सोराइसिस एक स्किन का इन्फेक्शन है, इसमें रेडनेस हो जाता है, स्किन रेड हो जाती है या वाइट कलर की हो जाती है, खुजली होती है, सूजन होती है, इन्फ्लेमेशन भी हो जाता है, तो उस कंडीशन में इसको यूज किया जाता है। या एक्जिमा में, एक्जिमा में भी इसको यूज करते हैं, इसमें भी उसी तरीके से एक्जिमा में भी स्किन लाल हो जाती है और खुजली होती है। और <clears throat> इचिथोसिस, इचिथोसिस में भी यूज करते हैं, इसमें खुजली होती है स्किन पर, उसमें भी पूरे जो है शरीर में उसमें भी यूज किया जाता है। रिंग वार्म, रिंग वार्म कहीं भी हो, चाहे पूरे शरीर में हो, चाहे जननांगों के पास हो या किसी भी शरीर के हिस्से में हो, तो वहाँ भी इसको प्रयोग में लिया जाता है। या फंगल इच, फंगल की वजह से कहीं खुजली चल रही हो तो उसमें भी प्रयोग में लिया जाता है। Rashes face या रेडनेस जो स्किन पे जो यानी जो चेहरे पे जो लाल हो जाती है स्किन, उस पर भी प्रयोग में लिया जाता है। और डर्मेटाइटिस, डर्मेटाइटिस में क्या होता है, इसमें भी इन्फ्लामेशन होता है, स्किन में रेडनेस हो जाता है, खुजली चलती है, तो इसमें भी प्रयोग में इसको लिया जाता है। या स्किन इन्फ्लामेशन में भी इसको प्रयोग में लिया जाता है। तो इसके उपयोग हैं। और कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं तो इचिंग यानी इचिंग हो सकती है, या ड्राइनेस यानी त्वचा जो है सूखी का एहसास हो सकता है, रेडनेस हो सकता है, बर्निंग सेंसेशन जलन का अगर एहसास हो सक होता है तो भी ये इसका साइड इफ़ेक्ट है। हेयर ग्रोथ यानी ज़्यादा दिन तक इस्तेमाल करने पर हेयर ग्रोथ हो सकता है। और लूज स्किन, स्किन लूज हो सकती है, पेले स्किन हो सकती है, स्किन थिन स्किन, स्किन पतली हो सकती है। ये कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। वहीं precaution की बात कर लेते हैं तो alcohol, breast feeding, breast feeding, driving, kidney या लीवर की डिजीज़ में ये सेफ़ है। बट जिनको प्रेगनेंसी है या इस ड्रग से जिनको हाइपर सेंसिटिविटी हो या एलर्जिक रिएक्शन हो, वो डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। वहीं अब डोजेज की बात करते हैं तो इसको अप्लाई करना है इफेक्टेड एरिया पे, स्किन पे अप्लाई करना है, चमड़े पे ही अप्लाई करना है और स्किन जहाँ पर इफेक्टेड एरिया है वहाँ पे इसको देना है। और इसको अगर चेहरे पे लगाना है तो रात में मुंह धोने के बाद एक बार इसका प्रयोग किया जाता है। और कहीं पर अगर इस स्किन में प्रॉब्लम है तो बीडी यानी कोई डॉक्टर जो है दो टाइम दिया जाता है और पाँच से सात दिन तक आपके डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करते हैं, क्योंकि डॉक्टर के पर्चे पे मिलने वाली दवा है। और अगर स्वयं इसको मेडिकल स्टोर से परचेज करके लेते हैं तो चौदह दिन तक इसका प्रयोग करना चाहिए और भी डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए। ओके, thanks. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।